कौन सी पीठ है माराज कहां पर चंडी गड़ आप एक फोटो लाए होंगे हमाई पास डेटेल आई यह जब आप बैठे थे अच्छा लाए है ठीक लिए रही हां ठीक लिए रही हां ठीक लिए रही हां चंडी गड़ से आंगे बगला मुखी पीठ है तो वहां किसरी महनत हैं आप जिबू मेरे पिता जी द्वारा स्थापित है और मैं वहां पर छे साल पहले मैंने जूना अखाडा से सन्यास करकर और मा की सेवा में हूँ बाकि बहुत छोटा था तब से मा काली का मुझे बहुत प्यार है मा काली से अब मैं जाता हूँ कि देवी भागवत कथा भी करता हूँ भागवत जी भी करता हूँ लेकि शरीमत देवी भागवत कथा मैं चाहता हूँ कि जीवन भर शरीमत देवी भागवत कथा हैं मैं करता रहूं मा की सेवा करता रहूं मा से बाते होते रहें मा मा काली कलकत्ते वाली मेरी मा बगला मुखी के साक्षात दर्शन मुझे पराप्त हो ये मेरी कामना है और मा की सेवा करता रहो भक्ती बढ़े पहली बार आपका नहीं एक बार ताली बजाओ महरा जी महरा जी की एक बात बताएं रहस की बात महराय जी की अरजी लगनी नहीं थी लेकिन मा भगला मुखी माता की ऐसी कृपा आपके उपर इसमें किंच्चित मातर भी संदेह नहीं है हमारे मन में बहा होता कि हमाराजी को कठा के बाद एक आद मिनट मिल लेंगे अरजी तो मुस्किल है लेकिन अभी दो मिनट तीन मिनट से लगातार ऐसी अंतरंग पेड़ना लग रही थी कि बार बार महराजी एक पीला वस्तर जो भगवला मुखी माता का लाय थे जो क्या बोलते हैं अंग वस्त मा की चुन्री वो चुन्री बार बार दिखी हमें लगा कि सायद जो है भगवती का ऐसा आदेश है कि आप से हम दो मिनट बार तक कर पाएं अब ले लो माइक जो करा बिना माइक कर बोलो को फूस जोके कोई बात बाइपर क्या पूछना एं अपको हमने लिखा पहला पुरस्ण है भाई का बाई का पुरस्ण लेकरकरके आये जिसमें जानकारी चाहते हैं बिजनेस क्रपा होगी आसिरबाद दूसरा साधना प्रतक्ष चाहते हैं कृपा होगी सबारी बनती है देवी की इसके बारे में जानकारी लें तीसरा धनकी तंगी बनी बिरोधी लोग अत्तिक पीछे लगे हुए हैं लगातार परेशान करते हैं गलत आरोप प्रत्यारोप में फसाने के लिए एक बार मोबाल स आपको बनती है वो देवी की ही सेना है बगबति नहीं पर देवी की सेना है उसमें किंचत मातर भी संदेह नहीं मूल प्रशन जिसकी अर्जी आपकी लगी है वो ये पूर्व में जो बाग के वोल देते थे वो पूर्ण हो जाता था लोगों के काम सफल होने लगे थे बहुत जल्दी जल्दी बड़े इस्तर के लोग जुड़ गए थे अब वही लोग कट भी गए हैं और कुछ बिरोधी भी बन गए इस तनाओ के डिप्रेशन से गृषित बरतमान में आप 2018 से हैं ऐसी अर्जी लेकर के आप आए जी महराजी बिलकुल सही है जो सबारी है भगमान वो देवी की सेना है साधना में दो-तीन विधिया हैं उनको आप करने रात्री काल में आप करें भाई को एक बार दर्शन करवाना है भाई के काम में बंधन तंत्र द्वारा किया गया है अब पर अब हम वो चर्चा अगर यहां करते हैं तो उसका असर बहुत गलत होगा आप हमारी आत्मा है उस साधू की हम चरणों की धूली है तो प्राण रज हैं तो हम जब उतरने लगेंगे कान में एक बात बोलते जाएंगे मतलब वो आपकी कमी नहीं है लेकिन जिसने आपके साथ विश्वास घात किया वो है चुकि वो भी साधना जानता है वो भी साधना करता है जी इसलिए हम कहते हैं यहां से उतरते ही हम चर्चा करेंगे तो क्रिया जो प्रियोगिक है उसका असर भाई पर जादा है और आपकी स्वयम की क्रिया बिगडी है इसलिए आप पर उसका दुस्प्रवाब सबस्वाहा होगा आप सोच नहीं पाते कुछ कर नहीं पाते बैठते ही गलत बिचार आते हैं कुछ अलग आते हैं आलस आ जाती है पूजा करने के पहले ही नीन आने लगती अब कल करेंगे कल फिर होता नहीं है अब परसों करेंगे फिर फरसों होता नहीं है फिर मुबाइल में कहीं बिचित रिष्टिती बनेगी कहीं सोयम में बनेगी लेटे रहेंगे बैठे रहेंगे हमेशा ऐसी हरकतें बनती है तो ये क्रिया विगड़ी है आपकी इसे क्रिया विगड़ना कहते हैं और एक व्यक्ति के कारण क्रिया विगड़ी है अनमान जी महराज दया करेंगे भाई को एक बार दर्शन करवाई है हम आपकी साधना बापिस लोटवा देंगे अप्रतक्ष के लिए तो देवी की किरपा पर साधना बापिस लोटवा देंगे जैसे 2010 में, 2008 में, 2012 में कर रहे थे 2012 तक ठीक हुई इसके बाद धीरे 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 शुम्र, आशिरवाद आपको बालाजी बुलाएंगे और विवस्ता भी करें खुछ भजन और माला बढ़ाओ एक फोटो और एक फोटो दो है एक हमन देदो एक हमन देदो एठीक पिताजी जोटी जाचा रहा है वैसे अपना CID में विजिलन्स में सब इंस्पेक्टर ते हर्याना पुलिस आपके पिताजी आपके लिए एक बीजमंत्र ऐसा आया पता नहीं कहां से आया जरा पड़िये तम किसका बीजमंत्र हुआ हमें नहीं है पता तिन माला प्रणाम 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 आपका कार बाला बगला माता पीठा धिश्वर स्वामी विश्व मित्रानंद गरी बाथ बड़ा नाम है मारेच प्रणाम कर लोग प्रणाम प्रणाम सिताराम रे साधुजी सिताराम